गुड इवनिंग फ्रेंड, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम देखेंगे स्ट्रिंग क्या होता है और स्ट्रिंग में हम Python में कैसे ऑपरेशंस को परफॉर्म करेंगे, इस चीज को अभी हम देखेंगे, बिल्कुल बेसिक से समझेंगे। कहीं भी आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। सबसे पहली बात कि स्ट्रिंग को हम Python में डिक्लेरेशन कैसे करते हैं, उसका प्रोसेस क्या है। तो स्ट्रिंग अगर आपको डिक्लेयर करना है Python प्रोग्रामिंग में, तो जैसे मैं एक डिक्लेयर करता हूं ए इक्वल टू, ध्यान से देखिएगा, ए इक्वल टू, क्योंकि ए क्या है हमारा एक वेरिएबल, और उस वेरिएबल में मैं क्या करना चाह रहा हूं, स्ट्रिंग को डालना चाह रहा हूं। तो स्ट्रिंग को डालने के लिए यहाँ पे हम यहाँ पे सिंगल कोट, डबल कोट और ट्रिपल कोट का यहाँ पे यूज करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे सिंगल कोट यूज किया, ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं वेलकम, वेलकम, और यहाँ पे मैं क्या किया हूं, इस स्ट्रिंग में, इस वेलकम में सिंगल कोट में इसको मैं डाला हूं और इसको प्रिंट करता हूं, तो क्या हमारा वैल्यू प्रिंट होता है या नहीं होता है, इसको देखते हैं। ठीक है, तो मैं क्या प्रिंट ए, क्या ये प्रिंट करेगा? तो हाँ, यहाँ पे वेलकम करके हमारा आ गया, यानी कि ये वेलकम करके हमारा वैल्यू प्रिंट हो गया। क्या मैं इसको डबल कोट में भी लिख सकता हूँ? चेक करता हूं मैं इसको, मैं डबल कोट में लिख के देखता हूं। ये मैं डबल कोट में लिखा, तो क्या अब वैल्यू प्रिंट होगा? चेक करते हैं। बिल्कुल हमारा वैल्यू क्या हो रहा है, प्रिंट हो रहा है। अब मैं एक अगला ट्रिपल कोट में भी लिखता हूं, ध्यान से देखिएगा, या मैं इसको ट्रिपल कोट में लिख रहा हूं, क्या हमारा वैल्यू प्रिंट होगा? वेलकम बीपीएससी स्टूडेंट्स, तो क्या वैल्यू प्रिंट होगा कि नहीं होगा देखते हूं मैं। यहाँ मैं इसको मैं एग्जीक्यूट किया तो बिल्कुल हमारा रन हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेलकम बीपीएससी स्टूडेंट्स, यानी कि अब हम सिंगल कोट में किए, डबल कोट में किए, ट्रिपल कोट में किए। अब मैं इसको ट्रिपल कोट में ही डबल ट्रिपल कोट में इसमें कन्वर्ट करूंगा और चेक करूंगा क्या वैल्यू प्रिंट हो सकता है कि नहीं होगा। ठीक है, तो मैं इसको ट्रिपल कोट में कर रहा हूं, ध्यान से देखिए, और मैं यहाँ पे कर दे रहा हूं टीआरई 4.0। मैंने एक मैसेज लिखा welcome BPSC student TRE 4.0। क्या ये एग्जीक्यूट करेगा? चेक करता हूं मैं इसको रन करा करके। बिल्कुल हमारा जो प्रोग्राम्स है वो एग्जीक्यूट हो गया, यानी कि ए में मैं क्या डाला था, एक स्ट्रिंग वेरिएबल में डाला और उसको स्टोर किया ए में। तो यानी कि हम स्ट्रिंग को लिखने के लिए क्या क्या जाने, अभी हमने जाना कि स्ट्रिंग को मैं सिंगल कोट में लिख सकता हूं, और किसमें लिख सकता हूँ, तो ये डबल कोट में लिख सकता हूँ, इसके बारे में जाना। इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, तीन बार इसमें लिख सकते हैं। इसके बाद हमने क्या जाना, ट्रिपल डबल कोट में भी लिख सकते हैं। यानी कि ये चार प्रोसेस है जिसके हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, स्ट्रिंग को डिक्लेयर कर सकते हो। अब अगला क्वेश्चन ये आता है कि जब भी हम स्ट्रिंग बनाएंगे तो उसका इंडेक्सिंग कैसे होता है, इंडेक्सिंग कैसे होता है ये भी जानना जरूरी है। तो इंडेक्सिंग यानी कि accessing elements of string data types, जो भी स्ट्रिंग डेटा टाइप्स हैं, स्ट्रिंग एलिमेंट्स हैं, उसको हम एक्सेस कैसे करेंगे। तो अभी हमने इतना कुछ जाना। अब मैं यहाँ पे लिखता हूं पहले बीपीएससी वेलकम करके मैं इसको देखता हूं। पहले इसको प्रिंट कर किया। अब मैं एक्सेस करता हूं पहला एलिमेंट्स को, दूसरा एलिमेंट्स को, तीसरा एलिमेंट को, चौथे एलिमेंट को, फिर पांचवें एलिमेंट्स को, इस तरह के भी हम एक्सेस करेंगे। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसको कर रहा हूं print with positive positive index number. हम पॉजिटिव इंडेक्स नंबर से हम पहले एक्सेस करेंगे। ठीक है, जैसे मैं बात लिख रहा हूं यहाँ पे ए जीरो, ए जीरो, तो क्या होगा, क्या प्रिंट करेगा, कोई बता सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अगर मैं लिखता हूं ए जीरो तो कौन सा एलिमेंट्स प्रिंट होगा, कौन सा कैरेक्टर प्रिंट होगा। तो यहाँ पे जीरो का मतलब क्या हुआ, क्या हुआ, पहला इंडेक्स। कौन सा इंडेक्स, जीरो वाला इंडेक्स। तो चलिए इसको रन करते हैं, क्या इंडेक्स प्रिंट होगा उसको देखते हैं। एक मिनट, अच्छा यहाँ पे पी कैपिटल हो गया है प्रिंट में, P R I N T. इसको मैं रन कराता हूँ, क्या प्रिंट हुआ, तो प्रिंट हुआ क्या, डब्लू। क्या प्रिंट हुआ, यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, तो जीरो इंडेक्स पे क्या है, डब्लू इंडेक्स पे है। वन इंडेक्स पे क्या है, ई है। टू इंडेक्स पे क्या है, एल है। ठीक है, तो ये क्या करेगा, इंडेक्सिंग फाइंड आउट करेगा। ठीक है, तो अभी हम पहला इंडेक्स को प्रिंट करते हैं, दूसरा इंडेक्स को प्रिंट करते हैं, तीसरे इंडेक्स को प्रिंट करते हैं, देखते हैं वैल्यू क्या आता है। अब हम क्या किए, पहले इंडेक्स को किए, तो अब, अब क्या प्रिंट होगा बताइए आप सभी, प्रिंट होगा क्या, ई। क्या प्रिंट होगा, ई। ठीक है, फिर से प्रिंट करने हैं इंडेक्स नंबर टू, क्या प्रिंट होगा बताएंगे। इंडेक्स टू को मैं प्रिंट कर रहा हूं तो क्या होगा, जीरो वन टू, यानी कि एल प्रिंट हो रहा है, डब्ल्यू ई एल। देखिए W E L, two index पे क्या है, एल है, तो एल आ गया। वंस अगेन प्रिंट करता हूं मैं थ्री, क्या प्रिंट होगा, क्या प्रिंट होगा, तो सी प्रिंट होगा। देखिए जीरो वन टू थ्री, यानी कि डब्ल्यू हो गया जीरो, ई हो गया वन इंडेक्स, एल हो गया टू इंडेक्स, सी हो गया थ्री इंडेक्स, यानी कि इंडेक्सिंग हम कर रहे हैं, ठीक है, इंडेक्सिंग से एक्सेसिंग कर रहे हैं। फिर से मैं यहाँ पे फोर इंडेक्स को किया, फोर इंडेक्स पे आप बताएं क्या होगा, फोर इंडेक्स को अगर मैं प्रिंट करूंगा तो क्या होगा, यानी कि सी हो गया, वेलकम में ध्यान से देखिएगा ओ प्रिंट होगा, फिर एम होगा, फिर ई होगा, ठीक है, ध्यान से देखते जाइएगा क्या कर रहा हूं मैं। फिर फाइव इंडेक्स, तो जीरो पे W E L C O M, अब एक अगला है ई होगा वेलकम। तो अब देखिए मैं क्या किया, सभी को प्रिंट किया, तो क्या प्रिंट हो रहा है, तो प्रिंट हो रहा है यहाँ पे W E L C O M E, ठीक है, यानी कि टोटल इंडेक्सिंग का बात करें तो जीरो से लेकर के कहां तक गया, सिक्स तक गया है, यानी कि एन माइनस वन। अब मैं चाह रहा हूं सेवन को प्रिंट करना, क्या सेवन इंडेक्स प्रिंट हो, चेक करता हूं मैं, क्या सेवन इंडेक्स प्रिंट होगा। तो सेवन इंडेक्स को जैसे मैं प्रिंट करूंगा तो एक एरर जनरेट करेगा, वो एरर कहलाएगा इंडेक्स एरर। क्या एरर कहलाएगा, इंडेक्स एरर। मतलब क्या हुआ कि जो हम इंडेक्सिंग कर रहे हैं वो इंडेक्स कहीं ना कहीं क्या है, गलत है। क्या बोलेगा, string index out of range, यानी कि जो रेंज है स्ट्रिंग का वो उससे ज्यादा है। क्या है, आउट ऑफ रेंज बोल रहा है, यानी कि इंडेक्सिंग से आपका जो स्ट्रिंग का जो इंडेक्स है उससे आप ज्यादा वैल्यू को क्या कर रहे हो, एक्सेस कर रहे हो। तो यहाँ पे एक एरर जनरेट किया। अब देखिए मैं इसको जैसे हटाऊंगा तो क्या होगा, इजी वे एक्सेस हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं निगेटिव नंबर से इंडेक्स को एक्सेस करूंगा, ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये समझ गए ना तो आपको कहीं भी दिक्कत होने वाला नहीं है, क्योंकि स्ट्रिंग से खेलने के लिए समझिए कि स्ट्रिंग से हम खेलेंगे कैसे। तो अब मैं यहाँ पे निगेटिव नंबर के साथ खेलूंगा, मैं यहाँ पे निगेटिव नंबर से खेल रहा हूं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। अब मैं क्या करूंगा, माइनस वन करूंगा। क्या करूंगा, माइनस वन। देखते हैं माइनस वन करके, जीरो माइनस जीरो कर दिए। तो अब बताइए कि क्या होगा, कमेंट करेंगे आप सभी, कमेंट करेंगे।
आप सब कमेंट करेंगे जल्दी से, इसको मैं न्यू लाइन में लेकर के यहाँ भी वेलकम लिख दिया। अगर मैं कर दिया माइनस जीरो तो क्या प्रिंट होगा, ध्यान से देखिएगा क्या प्रिंट होगा, तो डब्ल्यू प्रिंट होगा। क्यों? क्योंकि देखिए जीरो भी स्टार्टिंग यहीं से हुआ था और माइनस जीरो भी क्या होगा, यही पॉइंट होगा। अगर मैं माइनस वन बोलूं तो माइनस वन क्या होगा, ई होगा। माइनस टू क्या होगा, एम होगा। ठीक है, इस तरह करके जाएगा। देखिए मैं फिर से करता हूं, यहाँ पे कर दिया मैं, ध्यान से देखिएगा, कॉपी यहां से मैं किया, यहां कर दिया माइनस वन। आपको क्वेश्चंस आने चाहिए कि ऐसे क्वेश्चंस हम एराइज कर सकें। अगर मैं माइनस वन करूं तो क्या होगा, कमेंट कीजिए। अगर मैं प्रिंट कर रहा हूं वेलकम में माइनस वन तो क्या प्रिंट होगा, पहला इंडेक्स कहां से, पीछे से, कौन सा, पीछे से माइनस इंडेक्स। तो यहां से मैं इसको रन किया, क्या हुआ, ई प्रिंट हुआ। यहां से ध्यान से देखिएगा, आउटपुट भी देखते जाइएगा, समझ में आएगा। वंस अगेन मैं यहाँ पे कर रहा हूं माइनस टू, क्या किया, माइनस टू। अब क्या प्रिंट होगा, तो अब यहाँ पे देखिए माइनस वन, एम हो गया माइनस टू, ओ हो गया माइनस थ्री, सी हो गया minus four, minus five, minus six, minus seven, कितना हो गया, माइनस सेवन तक। फिर से देखिए, फिर से मैं किया प्रिंट माइनस थ्री, प्रिंट करता हूं मैं, आउटपुट निकालता हूं, तो देखिए W E M O, W हो गया माइनस जीरो, ई हो गया minus one, minus two, minus three, तो अभी माइनस थ्री तक हम सब निकाले हैं। ठीक है, अगला देखेंगे, करते हैं माइनस फोर, क्या किया मैंने, माइनस फोर, तो अब क्या होगा, सी प्रिंट होगा। क्या प्रिंट होगा, सी, ओ के बाद क्या है, सी। वंस अगेन अब मैं यहाँ पे माइनस फाइव किया तो क्या होगा, एल, ध्यान से देखिएगा। अब मैं करूंगा माइनस सिक्स, माइनस सिक्स, तो अब क्या प्रिंट होगा, तो अब होगा ई। देखिएगा, अब मैं इसको रन करता हूं, देखिए यहाँ पर ई तक प्रिंट हुआ। अगेन अब करूंगा minus seven, print minus seven कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, माइनस सेवन, क्या प्रिंट होगा बताइए जल्दी आप सुन, क्या प्रिंट हुआ, डब्ल्यू। ठीक है, आपको समझ में आया। मतलब यहाँ पे ये है कि यहाँ पे वेलकम जो मैं लिखा हूं ये है जीरो इंडेक्स, पॉजिटिव में one index, two index, three index, four index, five index, six index. अगर मैं माइनस से बात करूं तो माइनस जीरो जो होगा वो क्या होगा, डब्ल्यू होगा। माइनस वन बात करेंगे तो पीछे से ई जो है minus one, M minus two, minus three, minus four, minus six, minus seven, तो इस तरह करके क्या तक होगा, माइनस सेवन तक। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए यहां तक आपको। अब देखिए हमने अभी क्या जाना, अभी हम मैं, मैं करता हूं माइनस एट, देखते हैं करके क्या आता है। प्रिंट में करते हैं माइनस एट, तो कोई अंतर आता है क्या?
प्रिंट में कर रहा हूं माइनस एट से, देखता हूं रन करके क्या बोला। वही बात जो आप सेवन के साथ आया था, जब हम प्रिंट सेवन किए थे पॉजिटिव में तो भी एरर आया था। अब माइनस एट से किए, क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग पीछे से माइनस वन से हो रहा है तो माइनस एट तक जाएगा। तो यहाँ भी सेम एरर आया। वो एरर क्या एरर है? इंडेक्स एरर। क्या बोल रहा है? String index of out of range, मतलब कि स्ट्रिंग का जो रेंज है वो उससे बाहर चला गया। तो आई थिंक आपको यहाँ तक समझ में आया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर डाउट होगा तो आप कमेंट करेंगे। नेक्स्ट, अब हम कुछ और भी सीखते हैं। वो सीखते हैं क्या कि हम Slicing कैसे करते हैं, क्योंकि स्ट्रिंग में हम क्या कर सकते हैं, स्लाइस कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि हम स्ट्रिंग से सब स्ट्रिंग को निकालना है, यानी कि एक स्ट्रिंग दिया हुआ है, जैसे welcome लिखा हुआ है, उसमें से हमको डब्ल्यू ई एल को ही प्रिंट करना है, तो हम कैसे करेंगे, मेरा मकसद ये है। तो चलिए इसको भी सीखते हैं। तो यहाँ पे हम सीख रहे हैं अब क्या, Slicing, यानी कि सब स्ट्रिंग को निकालने का तरीका। सब स्ट्रिंग हमारे पास वही स्ट्रिंग है, क्या, welcome है। अब हम इस welcome से क्या करना है, हमको स्ट्रिंग फाइंड आउट करना है, एक इसको स्लाइस करना है, मतलब कि छोटे टुकड़े में केक का छोटा टुकड़ा बनाना है। तो मैं अगर यहाँ पे करूं जीरो और यहाँ पे दे दूं टू, तो आप बताओ ये कहां से कहां तक वैल्यू मुझे प्रिंट करके देगा। कमेंट करेंगे। मैं लिख रहा हूं ए जीरो से लेकर के दो तक हमको स्लाइस करके दो, देखते हैं क्या देता है ये। तो ये दे रहा है डब्ल्यू ई, क्या दे रहा है, डब्ल्यू और ई। क्यों दिया डब्ल्यू और ई? इसके पीछे लॉजिक क्या है? जब भी हम सब स्ट्रिंग निकालेंगे, जब भी हम सब स्ट्रिंग निकालेंगे तो ये लास्ट वाला जो वैल्यू है, लास्ट वैल्यू, वो क्या होगा, लास्ट वैल्यू माइनस वन होगा, सिर्फ ओनली फॉर लास्ट वैल्यू। ध्यान से देखिएगा, ओनली फॉर लास्ट वैल्यू। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए हम अभी जस्ट बताए थे ये जीरो होगा, ये वन होगा, ये टू होगा, ये ना जीरो वन टू। आप बोलेंगे सर डब्ल्यू ई एल तक होना चाहिए, नहीं, लास्ट माइनस वन यानी कि टू माइनस वन क्या होगा, वन। तो जीरो और वन इंडेक्स पे जो वैल्यू होगा वो प्रिंट करेगा। तो क्या है, जीरो और वन यानी कि डब्ल्यू और ई, इसलिए हमारा प्रिंट क्या हुआ, डब्ल्यू और ई। यानी कि जब भी हम सब स्ट्रिंग निकालेंगे तो जो लास्ट वैल्यू होगा वो लास्ट वैल्यू माइनस वन होगा। तो इसलिए जीरो से यहाँ कहाँ तक जाएगा, टू माइनस वन यानी कि जीरो से वन तक। तो यहाँ पे welcome में देखिए ये जीरो पे डब्ल्यू है और ई जो है वो वन पे है। आपको इजी वे समझा रहा हूं ताकि आप समझ पाओ। नेक्स्ट, मैं यहाँ पे एक वैल्यू और प्रिंट करता हूँ, यहाँ पे मैं लास्ट वैल्यू नहीं दूंगा तो क्या होगा, ये क्या करेगा, पूरे स्ट्रिंग को प्रिंट करेगा, स्टार्टिंग से कहां तक, लास्ट तक। देख लेते हैं इसको भी रन करा के, ये क्या किया, पूरे वेलकम को क्या किया, प्रिंट किया। समझ में आया होगा आपको, आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अगर क्या मैं दो स्ट्रिंग को जोड़ सकता हूं? हाँ, दो स्ट्रिंग को हम जोड़ भी सकते हैं। देखते हैं जोड़ करके, प्रिंट ए, मैं एक स्ट्रिंग और लिखता हूं, ध्यान से देखिएगा, b equal to b equal to BPSC students, ठीक है, मैं स्ट्रिंग लिखा b equal to BPSC students. अब मैं क्या कर रहा हूं, इस दोनों स्ट्रिंग को जोड़ना है, ए प्लस बी, सिंपल सा बात है, मुझे दो स्ट्रिंग को जोड़ना है। तो अब क्या ये जोड़ के देगा, देखता हूं मैं करके। बिल्कुल ये क्या कर रहा है, दोनों स्ट्रिंग को जोड़ करके मुझे दे रहा है। देखिए वेलकम बीपीएससी स्टूडेंट, ए में मैंने क्या स्टोर किया था, वेलकम, बी में क्या स्टोर किया था, बीपीएससी स्टूडेंट्स। ये हम सभी Python सीख रहे हैं, Python प्रोग्रामिंग्स। तो Python प्रोग्रामिंग्स में क्या है कि आपको एक फीचर्स दिया गया है कि आप दो स्ट्रिंग को एक साथ जोड़ सकते हैं, उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। क्या मैं print A into A into two, यानी कि पहला जो स्ट्रिंग है उसको दो बार लिख सकता हूं, देखता हूं मैं करके, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया, ए इंटू टू किया, इसका मतलब क्या हुआ कि पहला क्या है वेलकम, वेलकम को मैं दो बार लिखना चाहता हूं तो क्या करूंगा, दो से गुना कर दूंगा। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, वेलकम वेलकम. समझ में आया होगा, बिल्कुल क्लियर कंसेप्ट है, कहीं भी आपको देखना नहीं है, समझना है। और यहाँ पे मैं जो आपको Slicing बताया था, इस Slicing में आपको क्या करना है, बहुत सारे निगेटिव नंबर को भी देखिए, निगेटिव नंबर को भी देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि जीरो कैसे होगा, माइनस वन। अभी जस्ट मैं आपको ये बताया कि माइनस वन कैसे है, माइनस टू कौन है, माइनस थ्री कौन है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग क्या करना है, रेंज निकालना है, ठीक है, Slicing करना है। ये आपके Slicing का कंसेप्ट था। तो मैं कुछ और भी कंसेप्ट आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे क्या है, हमारे पास स्ट्रिंग में बहुत सारे Functions दिए गए हैं कि हमको पूरे Functions को अपर लेटर में कन्वर्ट करना है, लोअर लेटर में कन्वर्ट करना है। तो हमारे पास एक Functions है, उस Functions के हेल्प से हम देखेंगे। जैसे अभी हमने देखा a equal to वेलकम, मैंने लिखा ए इक्वल टू वेलकम। तो अब ध्यान से देखिए इसको, ए इक्वल टू वेलकम। अब मैं चाह रहा हूं कि वेलकम में जितने भी वेलकम है सभी कैपिटल लेटर में लिखा हुआ रहे। तो हम क्या करेंगे, print A dot upper, A dot upper एक फंक्शन है, फंक्शंस को मैंने लिखा और इसको क्या किया, रन किया। तो अब देखिए क्या किया, वेलकम को क्या करेगा, कैपिटल लेटर में लिखेगा। यहाँ देखिए वेलकम को क्या किया, कैपिटल लेटर में लिखा। तो हमारे पास एक फंक्शन है अपर करके, वो क्या करेगा, आपके स्ट्रिंग को अपर लेटर में कन्वर्ट करेगा। उसी प्रकार हमारे पास और एक फंक्शन है, उस फंक्शन का नाम है ए डॉट लोअर। तो क्या करेगा, जब वो अपर लेटर में कन्वर्ट किया तो ये लोअर लेटर में कन्वर्ट करेगा। नाम से ही समझ में आ रहा है। तो ये देखिए क्या किया, सभी को लोअर लेटर में कन्वर्ट किया। हमारे पास और एक अगला फंक्शन है, उस फंक्शन को भी देखते हैं, प्रिंट ए डॉट कैपिटलाइज। तो सबसे पहले हम देखेंगे A dot is alpha, is alpha starting से जाते हैं, इज अल्फा। इज अल्फा क्या करेगा, चेक करेगा कि हमारा जो वेलकम है क्या उसमें अल्फाबेट है कि नहीं। तो हाँ, हमारे इसमें क्या है, अल्फाबेट है। तो ये क्या करेगा, ट्रू और फॉल्स में इज जहां पे लगा हो तो इसका मतलब ये है कि वो ट्रू या फॉल्स में रिजल्ट देगा। सिंपल सा तरीका है। तो इसको मैं रन करता हूं, तो क्या ये प्रिंट किया, ट्रू। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे करूं इज डिजिट, मैं प्रिंट कर रहा हूं इज डिजिट, क्या इसमें डिजिट है क्या, वेलकम में कहीं डिजिट आपको नजर आ रहा है क्या, चेक करता हूं मैं। ये आपके Python में एक फंक्शंस है, ये सभी फंक्शंस को मैं अभी करा रहा हूँ। इज डिजिट चेक करता हूँ, इज, यहाँ पे एक वर्ड छूट गया इज। तो आप हमारे बैच में ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल बेसिक से मैं बता रहा हूँ। हमारा ऐप है ऑलरेडी, आप नीचे देख सकते हैं। जो Python पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल बेसिक से, वो भी मैं पढ़ा दूंगा। आप कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे। मैं लिखा इज अल्फा या इज डिजिट, क्या इसमें डिजिट है क्या कहीं, नहीं है डिजिट, क्योंकि वेलकम में क्या है, सब अल्फाबेट लेटर है। तो इज डिजिट है मतलब कि फॉल्स, जहां भी इज लगा लिखा रहे हैं फंक्शंस में तो इसका मतलब वो ट्रू और फॉल्स में रिजल्ट देगा। अगेन मैं लिखता हूं इज, ध्यान से देखिएगा, इज अल्फा न्यूमेरिक हो गया, अल्फा हो गए, डिजिट हो गए, इज एलनम, इज एलनम मतलब क्या, क्या इसमें अल्फाबेट या न्यूमेरिक दोनों है या नहीं है, मतलब क्या कि check check if all character in string are alphabet और डिजिट। चेक करते हैं ये क्या हमारे रिजल्ट देगा, तो ये क्या रिजल्ट दिया, ये रिजल्ट दिया ट्रू, यानी कि कुछ ना कुछ तो इसमें अल्फाबेट है, डिजिट तो है नहीं, कोई भी एक होगा तो ये रिजल्ट देगा ट्रू में, ठीक है। और एक कमांड लिखते हैं, और एक कमांड लिखता हूं मैं, इज लोअर, इज लोअर। आप बताओ क्या ये प्रिंट करेगा? इज लोअर में किया हूं तो क्या ये प्रिंट करेगा? क्या सभी लेटर इसमें लोअर लेटर में है? आप बताओ, डब्ल्यू क्या है यहाँ पे कैपिटल है, तो ये हमेशा क्या बोलेगा, ये कैपिटल में, यानी कि एक भी कैपिटल मिल गया यानी कि वो फॉल्स हो गया। यहाँ पे देखिए रिजल्ट क्या दिया, फॉल्स दिया। अगेन मैं लिखता हूं इज अपर, क्या हमारे पास जो Functions है वो सभी कैपिटल लेटर में है क्या? नहीं है। देखिए ये भी प्रिंट क्या देगा, फॉल्स। इज अपर, ये भी देगा मुझे फॉल्स। क्या दिया हमें, फॉल्स दिया। तो अभी हमने क्या जाना, स्ट्रिंग पे काम करने के लिए जाना, क्या जाना, स्ट्रिंग में काम करने के लिए जाना। अब मैं लिखता हूँ एक कैपिटलाइज भी छूटा हुआ है, उसको भी देख लेता हूं मैं, इसको भी रन करता हूं। तो ये क्या करेगा, पहला मैं और भी लेटर निकलता हूं ताकि आपको और भी इसमें क्लियर होगा। मैं लिख रहा हूं ए इक्वल टू, ताकि आपको टाइटल और कैपिटलाइज वो पूरा समझ में आए, वेलकम वेलकम बीपीएससी स्टूडेंट्स। क्या ये करेगा, कैपिटलाइज का काम क्या है आप बताओ, जल्दी से कमेंट करो। इसका काम ये है, जैसे मैं ए डॉट कैपिटलाइज किया तो ये पहला only first letter of the sentence उसको क्या करेगा, कैपिटल करेगा, बाकी सबको क्या करेगा, स्मॉल में करेगा। यहाँ पे मैंने देखिए बीपीएससी को बीपीएससी कैपिटल में लिखा था, इन्होंने क्या किया, स्मॉल में कन्वर्ट कर दिया। दूसरा हमारे पास एक ऑप्शन है टाइटल, देखता हूं मैं print, print A dot title, ये क्या काम करेगा, इसका भी तो कोई काम होगा ना, Functions है। इसको मैं रन करता हूं तो ये क्या करेगा, उस सेंटेंस में जितने भी वर्ड के पहला लेटर जो है उसको क्या करेगा, कैपिटल में करेगा। जैसे मैंने लिखा ए डॉट टाइटल, तो डब्ल्यू कैपिटल में है तो डब्ल्यू कैपिटल में वेलकम. बी को क्या करेगा, एक लेटर पहला वर्ड का पहला लेटर कैपिटल, बीपीएससी को बी कैपिटल, स्टूडेंट एस को क्या किया, स्मॉल था यहाँ तो एस को कैपिटल किया। तो आज हमने क्या सीखा, सबसे पहले हमने सीखा कि हम स्ट्रिंग कैसे लिखेंगे, स्ट्रिंग में वेरिएबल कैसे डिक्लेरेशन करते हैं, स्ट्रिंग को लिखने का तरीका क्या है, स्ट्रिंग में हम इंडेक्सिंग कैसे करते हैं, जीरो कौन होता है, वन क्या होता है, टू क्या होता है, माइनस जीरो क्या होता है, तो minus zero, minus one, minus two, minus three. अगर हमको इंडेक्स से ज्यादा दे तो एक इंडेक्स एरर करके आएगा। निगेटिव नंबर के बारे में हमने जाना। फिर सब स्ट्रिंग यानी कि Slicing कैसे करते हैं, Slicing को जाना। स्ट्रिंग में हम ऑपरेशंस कैसे करते हैं, उस ऑपरेशंस को जाना। फिर उसके कुछ Functions को जाना, जैसे कि upper, lower, is alpha, is digit, is alnum, is lower, is super, is upper, is capitalise, is title. और भी कई Functions हैं जो कि हम सभी जानेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरूर कमेंट करें, और जो भी बैच ज्वाइन करना चाहते हैं BPSC 4.0, 3.0, तो हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। एक और Functions है, उस Functions के बारे में बताता हूँ, वो लास्ट फंक्शन है हमारा आज के क्लास का, उसको देखते हैं। Print a dot a dot swap case, swap case. आप बताओ ये क्या करेगा? ये करेगा कैपिटल को स्मॉल और स्मॉल को कैपिटल। देखता हूं मैं करके, तो ये देखिए welcome का डब्ल्यू को डी, डब्ल्यू क्या किया, स्मॉल कर दिया, बाकी सबको कैपिटल कर दिया, यानी कि इंटरचेंज कर देगा। तो ये आज का हमारा टॉपिक था। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर कमेंट करना, और भी हम स्ट्रिंग पे और भी ऑपरेशंस करेंगे, ठीक है। Thank you, all the best सभी को।